नमस्कार, मैं Monish Maurya, Avadh Academy में आपका स्वागत है। आज का टॉपिक है नल और टंकी भाग तीन। इससे पहले भाग एक और भाग दो आप विस्तार पूर्वक देख चुके हैं। कुछ आगे के सवालों को देखने के लिए हम टॉपिक पे आते हैं।
एक नल किसी टंकी को पानी से तीन घंटे में भर सकता है। टंकी में एक छेद के कारण इसको भरने में साढ़े तीन घंटे लगते हैं। इस छेद के कारण पूर्ण भरी हुई टंकी कितने समय में खाली हो जाएगी? देखते हैं सवाल को। ये सवाल वैसे तो हम पिछले वीडियो में देख चुके हैं। कोई नल, हमने बोल दिया ए, टंकी को भर सकता है तीन घंटे में। दूसरा कोई खाली करने वाला नल होगा जिसको छेद बोल रखा है, उसकी कार्य क्षमता हम माइनस में लिखेंगे। और ये दोनों ओर चलें तो जो टंकी तीन घंटे में भरती थी वो अब साढ़े तीन घंटे में भरती है, अर्थात साढ़े तीन घंटे को हम लिख सकते हैं सात बटे दो घंटे। अब ये बटे दो है, एलसीएम लेने में थोड़ी सी तकलीफ हो सकती है, इसलिए क्या करेंगे, हम दोनों ही संख्याओं को दो दो से गुणा कर लेंगे। अब देखिए दो से गुणा हो गया, लेकिन ध्यान ये देना है जब यहाँ पे हम दो से गुणा कर रहे हैं तो संख्या दुगनी हो रही है, संख्या दोगुनी हो रही है तो एलसीएम भी दोगुना हो रहा होगा, इसलिए हम आंसर निकालते समय एलसीएम को आधा करना नहीं भूलेंगे, क्योंकि यहाँ पे एल दो से गुणा करने की वजह से एलसीएम भी दोगुना हो गया होगा। अब संख्याएं बन गई हैं छः और सात, छः और सात का एलसीएम होता है बयालीस, बयालीस में छः जाएगा सात बार, सात जाएगा छः बार। हम यहाँ पे ये कह सकते हैं एक का क्षमता है प्लस की सात और ए और बी दोनों मिलके टंकी को साढ़े तीन घंटे में भरते थे, इसलिए भरते हैं तो प्लस का क्षमता बोलेंगे और खाली करते हैं तो माइनस का क्षमता बोलते। हम ये कह सकते हैं सात में से कितना घटाएं कि छः बचे, कितना घटाएं एक, अर्थात बी की क्षमता आई एक। लेकिन एक चीज़ और ध्यान देना है, अभी हमने दो से गुणा किया था इसलिए दो से भाग देना अनिवार्य था और ये एक कार्य क्षमता था उससे तो भाग देना ही था, ये हो जाएगा इक्कीस घंटे। अर्थात टंकी छेद के कारण इक्कीस घंटे में खाली हो जाएगी। अगला सवाल देखते हैं। अगला सवाल है, दो पाइप ए और बी अलग-अलग किसी टंकी को क्रमशः साठ मिनट और पचहत्तर मिनट में भर सकते हैं। टंकी की तली में उसको खाली करने के लिए एक तीसरा पाइप लगा है। यदि तीनों पाइपों को एक साथ खोल दिया जाए तो टंकी 50 मिनट में भर जाती है। अकेला तीसरा पाइप टंकी को कितने समय में खाली कर सकता है? समझते हैं। तीन नल हैं ए, बी और सी। यहाँ पे तीसरा नल सी जो मैं बोल रहा हूँ ये खाली करने वाला है।
ए बी सी तीनों मिलकर काम करते हैं तो लगता है 50 मिनट, जबकि केवल ए 60 मिनट और बी 75 मिनट। सी पता नहीं है, उसी को निकालना है। सब वैल्यू मिनट में है। 60, 75 और 50 का एलसीएम हमें दिखेगा 300। 300 में जब हम 60 को भाग देंगे तो हमें मिलेगा कार्यक्षमता 5, यह कार्यक्षमता आएगी 4, और 300 में जब 50 को भाग देंगे तो आएगा 6। हम ये कह सकते हैं ए कार्यक्षमता भी प्लस थी, बी भी प्लस था, और 50 मिनट में भर रहा है तो ये भी कार्यक्षमता प्लस ही था। तो ऐसे भी देख सकते हैं इन दोनों का योग है 9, 9 में से कितना घटाएं कि बचेगा 6। हम कह सकते हैं 3 घटा सकते हैं, क्योंकि सी खाली करने वाला नल है, इसकी कार्यक्षमता माइनस में होगी। हमने सी की कार्यक्षमता निकाल रखी, कितनी, 3। तो 300 एलसीएम था, 3 से हम भाग देंगे, सी का समय मिल जाएगा, कितना आया, 100 मिनट। सवाल बहुत आसान है, जब प्रैक्टिस में होंगे तो सेकेंडों में आंसर आएंगे। अगला सवाल है, एक नल किसी टंकी को 6 घंटे में भर सकता है। जब टंकी आधी भर जाती है तो इसी प्रकार के 3 और नल खोल दिए जाते हैं। टंकी को पूरा भरने में लगा कुल समय कितना होगा? समझिए सवाल को। यहाँ पे बोल रखा है एक नल किसी टंकी को 6 घंटे में भरता है, पूरी टंकी को 6 घंटे में भरता है तो आधी टंकी को भरने में कितना समय लगा होगा, 3 घंटा। और शेष टंकी, शेष टंकी अगर यही नल भरता अकेला तो 3 घंटा लगते, एक नल भरता तो, लेकिन 3 नल और हो गए हैं, अब एक प्लस तीन कितने नल हो गए, 4 नल। तो हम कह सकते हैं 3 घंटा पहले लग रहे थे और 3/4 घंटा और लग रहे हैं। ठीक है, 3 घंटा ये और 3/4 घंटा और, 3/4 घंटे को जब हम बनाएंगे मिनट तो 60 से गुणा कर लेंगे, हो जाएगा 3 घंटा और 45 मिनट, पंद्रह गुणे तीन पैंतालीस मिनट। यह हमें आंसर मिल रहा है 3 घंटा 45 मिनट। अगला सवाल है, अगला सवाल कहता है दो पाइप किसी टंकी को क्रमशः 15 और 12 घंटे में पानी से भर सकते हैं और एक तीसरा पाइप इस टंकी को 4 घंटे में खाली कर सकता है। यदि इन पाइपों को क्रमशः प्रातः 8 बजे, 9 बजे और 11 बजे खोला जाए तो टंकी कितने बजे खाली हो जाएगी? दो पाइप हैं भरने वाले, हमने नाम दे दिया ए और बी। तीसरा पाइप खाली करने वाला है सी, और ये तीनों क्रमशः 15 घंटे, 12 घंटे और 4 घंटे। ए और बी भरने वाले हैं, सी खाली करने वाला है।
अब एलसीएम पंद्रह बारह चार का एलसीएम हो जाएगा साठ, कार्य क्षमता पंद्रह गुणे चार होता है साठ, बारह गुणे पाँच होता है साठ और ये पंद्रह गुणे चार होता है साठ। ये खाली करने वाला है तो इसकी कार्य क्षमता हम माइनस में लिखेंगे, बाकी की कार्य क्षमता प्लस में लिख सकते हैं। और तीनों नल एक साथ काम करें तो कार्य क्षमता कितनी आएगी? ये माइनस की पंद्रह है और दोनों का योग प्लस में है नौ, तो पंद्रह में से जब नौ घटाएंगे तो हमें मिलेगा माइनस का छः। अब सवाल के अकॉर्डिंग देखें, बोल रखा है इन पाइपों को क्रमशः आठ, नौ और ग्यारह बजे खोला जाए। कहने का मतलब ये है कि आठ बजे नल ए खोल दिया जाता है आठ बजे, और नौ बजे ए तो खुला ही था, बी भी खोल दिया गया, और ग्यारह बजे ए और बी तो खुले ही हुए ही थे, सी को भी खोल दिया गया। तीनों नल चालू हो गए ग्यारह बजे। हम ऐसी भी देख सकते हैं आठ से नौ मतलब एक घंटा, एक घंटा तक कौन नल चालू रहा? ए, और नौ से ग्यारह बी और सी दोनों नल चालू रहे दो घंटे। तो हमें पता है नल ए की कार्यक्षमता एक घंटे कितनी है? चार, और बी और ए और बी की दोनों की एक घंटे का क्षमता है चार प्लस पाँच नौ, दोनों जोड़ जोड़ेंगे नौ हो जाएगा और दो से गुणा करेंगे। दो से गुणा क्यों कर रहे हैं? दो घंटे काम हुआ, नौ गुणे दो अट्ठारह। अब जब नल सी आ गया है उसके बाद टंकी भरेगी नहीं बल्कि टंकी खाली होना शुरू हो जाएगी जितनी भरी है वो। क्यों? क्योंकि अब कार्य क्षमता माइनस की आने लगी। तो कितनी टंकी भर चुकी है? अट्ठारह और चार बाईस, और सी के खुलने के बाद कार्य क्षमता कितनी माइनस है? छः। तो बाईस को हम छः से भाग दे लेंगे, हमें मिलेगा छः गुणे तीन अट्ठारह, बचा कितना? चार। तीन घंटा हो गया और चार बचा हुआ है, चार बटे छः, चार बटे छः का मतलब कितना होगा? चार बटे छः घंटा। और इस चार बटे छः घंटे को हम बना सकते हैं मिनट, साठ से भाग दे लेंगे, हम हमें मिलेगा तीन घंटा और चार गुणे दस चालीस मिनट। अगला सवाल देखते हैं। अगला सवाल है, दो पाइप किसी टंकी को क्रमशः बीस और पंद्रह घंटे में पानी से भर सकते हैं और एक तीसरा पाइप इस टंकी को पाँच घंटे में खाली कर सकता है। यदि इन पाइपों को क्रमशः एक पी एम, दो पी एम और चार पी एम, यहाँ पे पी एम का मतलब है दोपहर के बाद, कभी-कभी हिंदी में लिख देता है, बड़ी जटिल भाषा लिखता है अपराह्न, या एम को लिख देता है पूर्वाह्न, तो यहाँ पे अपराह्न पूर्वाह्न में कंफ्यूज मत होएगा। बोला कि टंकी कितने बजे खाली होगी?
तीन नल हैं, ए, बी और सी। ये क्रमशः बीस पंद्रह घंटे में दोनों भरते हैं और तीसरा नल पाँच घंटे में खाली कर देता है। खाली कर देता है, इसलिए इसकी कार्यक्षमता को हमने लिखा है माइनस में। अब बीस, पंद्रह और पाँच का एलसीएम होगा साठ, बीस गुणे तीन होता है साठ, पंद्रह गुणे चार होता है साठ और ये बारह पंजे साठ होता है। ये कार्यक्षमता माइनस में है, बाकी कार्यक्षमता प्लस में है। अब तीनों अगर एक साथ काम करेंगे तो ये दोनों मिलकर साथ ही काम करते हैं और ये ये करते हैं और ये बिगाड़ देता है काम। ये पॉजिटिव है निगेटिव है, तो वैल्यू कितनी बचेगी? निगेटिव वैल्यू ज़्यादा है ना, तो 12 में से 7 घटाएंगे, कितना बचेगा? 5, वो भी माइनस का। तो सवाल को देखें तो बोल रखा है नल ए को खोल दिया गया है एक पीएम पे, ए तो खुला हुआ ही था, बी को भी खोल दिया गया दो बजे, ए बी तो खुले हुए ही थे और सी को भी खोल दिया गया है चार बजे। तो हम कह सकते हैं एक से दो तक कितना घंटा हुआ? एक घंटा। नल एक चालू रहा, पहला नल। और दो से चार कितने घंटे हुए? दो घंटे। दो घंटे तक ए और बी नल चालू रहे। तो नल ए ने एक घंटे में कितना काम किया? तीन। और ए और बी, ए और बी दोनों एक घंटे में कितना करते हैं? चार प्लस तीन सात, एक घंटे में, और दो घंटे में सात गुणे दो चौदह। अब चार बजे जब नल सी खुल गया उसके बाद टंकी नहीं भरेगी, क्यों? क्योंकि कार्यक्षमता अब माइनस में हो गई तीनों चलने के बाद। तो हम ये देखेंगे ये दोनों मिला के कितना आया? चौदह प्लस तीन सत्रह। सत्रह को जब हम पाँच से भाग दे रहे हैं तो हमें मिल रहा है पाँच तीन पंद्रह और दो बटे पाँच, मतलब तीन घंटा पूरे पूरे दो बटे पाँच घंटा। और इसको हम लिख सकते हैं तीन घंटा, दो बटे पाँच घंटे को क्या लिखेंगे? चौबीस मिनट। चौबीस मिनट कैसे आ रहा है? साठ से हम गुणा कर सकते हैं, आएगा बारह गुणे दो चौबीस, तीन घंटा चौबीस मिनट। अगला सवाल देखते हैं। अगला सवाल है, एक टंकी की तली में एक छेद है जिसके कारण पानी से पूरी भरी टंकी 10 घंटे में खाली हो जाती है। यदि टंकी पानी से पूरी भरी हो, साथ ही 4 लीटर प्रति मिनट की दर से टंकी में पानी भरने वाला एक नल भी चालू रखा जाए तो छेद द्वारा टंकी को खाली करने में 15 घंटे का समय लगता है। टंकी कितने सम, कितने लीटर पानी भरा जा सकता है? ये सवाल बहुत इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में बार बार पूछा जाता है। यहाँ पे टंकी की क्षमता पूछ रहा है, कैपेसिटी, टंकी में कितना पानी आता है ये पूछ रहा है। तो यहाँ पे पहले देखते हैं, पहला नल छेद है जिसके द्वारा 10 घंटे में खाली होता है, तो हम एक नल को भरने वाला माना, दूसरे को खाली वाला। खाली वाला 10 घंटे में खाली करता है, माइनस, और दोनों नल चालू रहें तो 10 के बजाय 15 घंटे में टंकी क्या होगी, भरने में लगता है, भरने में लगता है, इसका मतलब प्लस। इसने बोल रखा है टंकी में एक 4 लीटर प्रति मिनट की दर से पानी भरने वाला नल है, 4 लीटर प्रति मिनट, ये ध्यान देने वाली बात है, इसको हम अलग वैल्यू मान रहे हैं, ठीक है। अब पहले हम देखेंगे 10 और 15 कैल्शियम से हम कार्य क्षमता निकाल पाएंगे। 10 15 कैल्शियम कितना होगा, 30, 30 में 10 को भाग देंगे कितना मिलेगा, 30 में जब 10 को भाग देंगे तो हमें मिलेगा 3, 30 में 15 को भाग देंगे हमें मिलेगा 2। लेकिन हमें ध्यान नहीं देना है, छेद द्वारा टंकी को खाली करने में 15 घंटे लगते हैं और दोनों चालू रहें तो 15 घंटे लगते हैं। ये माइनस का क्षमता हुई, ये भी माइनस। तो हम ये देखेंगे बी का क्षमता माइनस तीन थी, कितना घटाएं कि माइनस का 2 बचे, प्लस का 1, अर्थात नल ए की क्षमता 1 आ रही है, तीस बटे एक, अर्थात नल ए को समय कितना लगेगा, 30 घंटे। ये हमारा आ गया है आंसर। अब ये आंसर नहीं कह सकते हैं, ए का समय आया है। अब पूछा टंकी की क्षमता, टंकी की क्षमता, तो टंकी की क्षमता देखते हैं, नल ए जो है 30 घंटे में टंकी को भरता है और 4 लीटर प्रति मिनट की दर से भी बढ़ता है, दोनों चीज़ें अपने आप में सही हैं। तो हम क्या करेंगे, 30 घंटे को बना लेंगे मिनट, घंटे को मिनट के लिए 60 से गुणा कर लेंगे, हर मिनट में 4 लीटर पानी ये हो जाएगा। जब 30 को 60 से गुणा करेंगे तो दो जीरो आ गए, छः गुणे तीन अट्ठारह सौ गुणे चार, अट्ठारह गुणे चार बहत्तर और दो जीरो और, मतलब टंकी में 72 लीटर पानी आ सकता है। बहुत उम्दा सवाल था। अगला सवाल देखते हैं। अगला सवाल है, एक टंकी की तली में एक छेद है जिसके कारण पानी से पूरी भरी टंकी 15 घंटे में खाली हो जाती है। यह टंकी पानी से पूरी भरी हो, साथ ही 12 लीटर प्रति मिनट की रफ्तार में टंकी में पानी भरने वाला एक नल भी चालू रखा जाए तो छेद द्वारा टंकी को पानी खाली करने में 20 घंटे का समय लगता है। टंकी में कितने लीटर पानी आ सकता है? तो समझते हैं, यहाँ पे वही सवाल है सेम। तो बोल रखा टंकी पानी से पूरी भरी हो, साथ ही 12 लीटर प्रति घंटे की रफ्तार से पानी चालू रखा जाए। 12 लीटर प्रति मिनट टंकी में भर रहा है ये, और खाली करने वाला पंद्रह घंटे में खाली कर सकता है, जबकि दोनों चालू रहें तो बीस घंटे लगता है। भरता भी रहे और खाली होता रहे तो बीस घंटा। तो पंद्रह और बीस का एलसीएम कितना होगा? साठ। पंद्रह गुणे चार होगा साठ और बीस गुणे तीन होगा साठ। अब माइनस चार में से क्या घटाएं कि माइनस तीन आए? हम कहेंगे प्लस का एक, क्योंकि ये एक प्लस की क्षमता होगी। यहाँ पे ए का समय आ जाएगा साठ बटे एक, अर्थात साठ घंटे। साठ घंटे आ जाएगा। लेकिन हमें निकालना टंकी की क्षमता। टंकी की क्षमता के लिए क्या करेंगे? नल ए जो है साठ घंटे में भर रहा है और नल ए बारह लीटर प्रति मिनट की दर से भी पानी फेंक रहा है। दोनों चीज़ें अपने आप में सही हैं। तो हम क्या करेंगे? साठ लीटर, साठ घंटे को बना लेंगे मिनट। एक घंटे में साठ मिनट होते हैं, इसलिए साठ से गुणा कर लिया और हर मिनट में बारह लीटर पानी फेंकता है। तो ये हो जाएगा साठ गुणे साठ, छत्तीस सौ गुणे बारह। जब हम गुणा करेंगे दो जीरो आ जाएंगे, बारह गुणे छः, बारह छः बहत्तर, हासिल आया सात, बारह तीन छत्तीस सात तैंतालीस। ये तैंतालीस हज़ार दो सौ लीटर मिला। ऑप्शन कौन सा दिख रहा है? चार। अगला सवाल देखते हैं। अगला सवाल है, किसी हौज को पाइप ए छः घंटे में तथा पाइप बी आठ घंटे में भर सकता है। दोनों पाइपों को एक साथ खोल दिया जाता है, किंतु दो घंटे के बाद पाइप ए को बंद कर दिया जाता है। हौज के शेष भाग को भरने में बी कितने घंटे का समय लेगा? समझिए सवाल को। नल ए किसी टंकी को भरता है छः घंटे में, नल बी भरता है आठ घंटे में। एलसीएम कितना आएगा छः और आठ का? चौबीस। छः गुणे चार होता है चौबीस, आठ गुणे तीन होता है चौबीस। यहाँ पे दोनों ही भरने वाले नल हैं तो हमने साइन कोई नहीं लगाया, ना प्लस ना माइनस। अब ये दोनों अगर एक साथ काम करें तो ये चार और ये तीन दोनों मिला के कितना भर रहे हैं? चार प्लस तीन सात, और एक घंटे काम है ये सात, दो घंटे काम सात गुणे दो चौदह। तो चौबीस काम टोटल करना था जिसमें से चौदह काम हो गया है। चौबीस में से चौदह घटा देंगे, शेष काम कितना बचेगा? दस। अब इसने बोला है दो घंटे के बाद नल ए बंद कर दिया जाए, तो नल ए की कार्यक्षमता हटा दिया हमने। अब केवल नल बी की कार्यक्षमता चालू रहेगी क्योंकि नल बी की कार्यक्षमता दे रखी है। तो दस बटे तीन कितना हमें मिलेगा? तीन से ही एक बटे तीन घंटा। ये शेष टंकी भरने में तीन से ही एक बटे तीन घंटा बी समय लेगा। अगला सवाल है, अगला सवाल कहता है दो पाइप ए और बी टंकी को क्रमशः छः तथा आठ घंटे में भर देते हैं। तदनुसार ये दोनों पाइपों को एक साथ खोल दिया जाए तो टंकी को चार घंटे में भरने के लिए बी को कितने घंटे बाद बंद कर देना चाहिए? समझते हैं सवाल को। दो पाइप हैं ए और बी, टंकी को छः घंटा और आठ घंटे में भर देते हैं। एलसीएम आ रहा है यहाँ से चौबीस, छः गुणे चार चौबीस, आठ गुणे तीन चौबीस, वही पुराना सवाल। दोनों की मिल की कार्य क्षमता आएगी सात। ठीक है, अब इसने बोला है पूरी टंकी भरने में चार घंटा लगना चाहिए, तो हम कह सकते हैं चार घंटा कुल समय लगा, जिसमें ए और बी दोनों एक्स घंटे तक चले और बाकी जब बी को बंद कर दिया गया तो बचा ए, ये चला चार माइनस एक्स घंटा। इन दोनों समय को जोड़ेंगे तो चार घंटा आ जाएगा। इसके अकॉर्डिंग जब देखेंगे तो हमें मिलेगा एक्स घंटे तक ए और बी दोनों नल चालू रहना। ए और बी दोनों की कार्य क्षमता कितनी है? सात, जगह सात गुणे एक्स, और फिर केवल नल ए चालू रहा है एक्स चार माइनस एक्स घंटा, तो ए की कार्य क्षमता कितनी है? चार गुणे चार माइनस एक्स घंटा, और कुल काम कितना होगा? चौबीस। इनको जब हम सॉल्व करेंगे तो हमें मिलेगा सात एक्स प्लस चार गुणे चार सोलह माइनस चार गुणे एक्स चार एक्स बराबर चौबीस। तो इसको जब पक्षांतर करेंगे तो हमें मिलेगा सात माइनस चार तीन एक्स बराबर चौबीस माइनस सोलह आठ। तो एक्स की वैल्यू यहाँ से मिलेगी आठ बटे तीन। आठ बटे तीन हमें आंसर दिख रहा है चौथा। अगला सवाल है, अगला सवाल है तीन पाइप ए बी और सी एक टैंक को छः घंटे में भर सकते हैं। दो घंटे मिलकर काम करने के बाद सी को बंद कर दिया जाता है और ए और बी शेष भाग को सात घंटे में भर सकते हैं। अकेले सी द्वारा टैंक को कितने घंटे में भरा जा सकता है? समझिए सवाल को। तीन पाइप थे ए बी और सी, तीनों का छः घंटे का काम था, छः घंटे काम था। इन्होंने दो घंटे काम कर रखा है, कितना काम बचा? चार घंटे का इनका काम बचा। अगर यही तीनों नल चलते तो शेष काम चार घंटे में हो जाता या शेष टंकी चार घंटे में भर जाती। अब इसने बोल रखा है दो घंटे काम करने के बाद सी को बंद कर दिया गया और ए और बी ने शेष टंकी को या शेष भाग को सात घंटे में भर दिया। हम कह सकते हैं ए और बी और सी तीनों का जो चार घंटे का काम था उसी काम को ए और बी ने सात घंटे में पूरा कर दिया। ठीक है, ये शेष काम के लिए वैल्यू है। जो शेष काम ए बी सी का चार घंटे का था उस शेष काम को ए और बी ने सात घंटे में कर लिया। ए बी सी का सात चार घंटे का काम ए और बी ने सात घंटे में कर लिया, तो सी का काम, सी का कार्यक्षमता यहाँ निकालने के लिए सब कर रहे हैं। यहाँ पे सात और चार का एलसीएम निकालेंगे, कितना आएगा? अट्ठाईस, सात गुणे चार अट्ठाईस, चार गुणे सात अट्ठाईस। यहाँ पे हम ये देख रहे हैं ए और बी की मिला के कार्यक्षमता है चार और सी का क्षमता इसमें पता नहीं है, तो हम ये कहेंगे चार में कितना जोड़ें सात हो जाए, हम कह सकते हैं तीन। तब सी की कार्यक्षमता हम निकाल लिए और तीनों का क्षमता भी निकल आई कितनी? सात। तीनों की कार्यक्षमता थी सात और ये सात सात काम करते थे छः घंटे, तो कुल काम कितना हो जाएगा? बयालीस। कुल काम कितना हो गया? बयालीस। अब बयालीस काम है, कौन काम करना चाह रहा है? सी को, इसलिए सी को लगा समय। सी अगर अकेला पूरा काम करे तो समय बयालीस काम है और सी काम करेगा कितना? तीन तीन, तो बयालीस बटे तीन आएगा चौदह घंटे। सी अगर अकेले पूरा काम करे तो सी को समय लगेगा चौदह घंटे। हमें ऑप्शन दिख रहा है सेकंड। दोस्तों वीडियो कैसा लगा, और वीडियो अच्छा लगा हो तो आप कमेंट बॉक्स में बताइएगा।